आज की क्लास में हम Prawn के गिल का microscopic structure, vascular supply, circulation of blood और मैकेनिज्म ऑफ Respiration पढ़ेंगे। Prawn के गिल का क्रॉस सेक्शन अगर हम देखें तो उसमें गिल प्लेट्स दिखाई देती हैं और जो कि एक लेयर सेल्स की होती है उसकी बनी हुई होती हैं और इस सेल की लेयर के दोनों तरफ क्यूटिकल लगा होता है। दो प्रकार के सेल्स होते हैं, पिगमेंटेड सेल्स और ट्रांसपेरेंट सेल्स जो ऑल्टरनेटली अरेंज्ड होते हैं। और गिल का जो बेसल रीजन होता है वो ट्रायंगुलर दिखाई देता है। वेस्कुलर सप्लाई गिल्स में देखें तो हर एक गिल में जो होते हैं तीन लॉन्जिट्यूडनल ब्लड वेसल्स होती हैं। इसमें अगर हम देखें तो दो लेटरल लॉन्जिट्यूडनल ब्लड वेसल्स होती हैं और एक इसके अंदर मीडियन लॉन्जिट्यूडनल वेसल होती है और दोनों ही जो लेटरल लॉन्जिट्यूडनल वेसल्स होती हैं ये एक दूसरे से कनेक्टेड रहती हैं by means of transverse connective channel या ट्रांसवर्स कनेक्टिव चैनल के द्वारा ये दोनों लेटरल लॉन्जिट्यूडनल वेसल्स कनेक्टेड रहती हैं। तो यहाँ ये इसमें ये हम देख सकते हैं। और यहाँ पर आगे हम अगर देखें दोनों लेटरल लॉन्जिट्यूडनल जो ये चैनल्स हैं ये देख सकते हैं आप, दोनों लेटरल लॉन्जिट्यूडनल चैनल्स ये आगे बारीक सी मार्जिनल चैनल में आगे जाकर ये गिल्स में कंटिन्यूड हैं और दोनों ये मार्जिनल चैनल्स एंटीरियर एंड पर गिल के आप देख सकते हैं ये मीडियन लॉन्जिट्यूडनल चैनल में खुलता है। तो मीडियन लॉन्जिट्यूडनल चैनल जो होता है ये एंटीरियर रीजन में होता है, गिल के एक ग्रूव में होता है जो कि गिल के बेस पर प्रेजेंट होता है। अब इसमें हम देखें कि सर्कुलेशन ब्लड का किस प्रकार से होता है तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड गिल्स में एफरेंट ब्रेंकियल चैनल के द्वारा, एफरेंट ब्रेंकियल चैनल के द्वारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड गिल में आता है। और ये चैनल जो है आप देख रहे हैं दो ट्रांसवर्स ये चैनल्स में ये इधर ये खुलता है और दोनों ट्रांसवर्स चैनल जो हैं वो गिल रूट के आप ये जो है आगे होता है, ये वाला एफरेंट चैनल गिल रूट के आगे होता है और ये इसके थ्रू ये फिर ब्लड कहाँ जाता है, दोनों ये दोनों साइड्स में ट्रांसवर्स चैनल के जाता है और यहाँ से फिर लेटरल लॉन्जिट्यूडनल चैनल्स में आएगा दोनों तरफ, और लेटरल लॉन्जिट्यूडनल चैनल से होता हुआ फिर जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं ये, और यहाँ पर ये दोनों लेटरल लॉन्जिट्यूडनल चैनल से होता हुआ मार्जिनल चैनल्स में आएगा, जैसा कि यहाँ पर ये मार्जिनल चैनल्स में इस तरीके से आएगा और मार्जिनल चैनल से होता हुआ फिर मीडियन लॉन्जिट्यूडनल चैनल में यहाँ आ जाता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ये मार्जिनल चैनल्स में यहाँ से होता है, लेटरल चैनल्स से होता हुआ मार्जिनल चैनल में आके और फिर ये lateral longitudinal sorry median longitudinal channel में ये आ जाता है। यहाँ से इस, जब इस प्रकार से ब्लड ये फ्लो कर रहा होता है इस रूट में, तो उस समय ये ऑक्सीजनेटेड हो जाता है ब्लड, और ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड मीडियन लॉन्जिट्यूडनल में आने के बाद, यहाँ आने के बाद ये पेरिकार्डियल साइनस में जाता है और फिर हार्ट में चला जाता है, दोनों में जाता है, और वहाँ से जो इफरेंट ब्रेंकियल चैनल जो होता है उसके द्वारा ये सप्लाई होता है बॉडी को। अब मैकेनिज्म अगर हम देखें Respiration का, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था पहले भी कि गिल चैम्बर की जो होता है उसके इंटीरियर रीजन में स्कैफोग्नेथाइट होते हैं, मैक्सिली की स्कैफोग्नेथाइट जो होते हैं वो गिल चैम्बर के इंटीरियर रीजन में लगे हुए होते हैं, और ये स्कैफोग्नेथाइट जो होती है ये कंटिन्यूसली ये बीट करती रहती है। इसकी रिदमिक बीटिंग के कारण एक वाटर करंट प्रोड्यूस होता है जो कंटिन्यूसली पानी को डायरेक्ट करता है गिल चैम्बर में, और गिल चैम्बर में पानी जो होता है वो ऑक्सीजन रिच वाटर जो होता है वो गिल चैम्बर में एंटर करता है पोस्टीरियर रीजन से, और वहाँ से ये एंटीरियर रीजन की तरफ आता है, लेटरल मार्जिनल पार्ट से होता हुआ ब्रेंकियोस्टेजाइट या गिल कवर के बेसल रीजन से पास होता हुआ लास्ट में हम देखें तो ये पहुंचता है वापस गिल चैम्बर के डोर्सो एंटीरियर रीजन में, जहाँ पर एक डिप्रेशन होता है। और यहाँ पर पहुँचने के बाद क्योंकि गिल्स के थ्रू पास होता हुआ ये ऑक्सीजनेटेड वाटर आता है और वापस ये posterior region, anterior region, lateral, marginal region से होता हुआ दोबारा डोर्सो एंटीरियर रीजन में आ रहा है, तो ये डिप्रेशन में जब आता है तो ये डीऑक्सीजनेटेड हो जाता है। तो यहाँ पर ये क्या करता है, स्कैफोग्नेथाइट जो होता है इस पानी को वापस गिल चैम्बर से स्कूप आउट कर देता है, बाहर भेज देता है। गिल्स और आपको पता है कि गिल चैम्बर में गिल्स होते हैं, इसके बाद इसके अलावा एपिपोडाइट्स भी प्रेजेंट होते हैं जो कि हाईली वेस्कुलर स्ट्रक्चर्स होते हैं। इसमें ब्लड का फ्लो एक्सेस में होता है, तो यहाँ पर रेस्पिरेटरी सरफेस ये होता है, एक्सीलेंट रेस्पिरेटरी सरफेस होता है और ये क्योंकि ब्लड सप्लाई अधिक होता है और यहाँ पर एक्सचेंज होता है गैसेस का डिफ्यूजन के द्वारा, तो इस प्रकार से ये इसमें मैकेनिज्म है इसका Respiration का। स्कैफोग्नाथाइट जो मैक्सिली की स्कैफोग्नाथाइट होते हैं, इसके अलावा जो एक्सोपोडाइट्स होते हैं मैक्सिलीपीड्स के, वो भी, उसका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है वाटर करंट प्रोड्यूस करने में या क्रिएट करने में और पानी को गिल चेम्बर में डायरेक्ट करने में। नेक्स्ट क्लास में हम लेमेलिडीन्स में Respiration पढ़ेंगे।